Hello developers, welcome back to code step by step. My name is Anil और एंगुलर के इस पार्ट में लोग बात करने वाले हैं 404 पेज के बारे में। आप लोग यहाँ पे सोच रहे हो कि ये 404, ये तो लिखा है 404, बट आप इसको 404 क्यों बोल रहे हो? इसका रीज़न ये है, डेवलपमेंट के अंदर जब हम बेसिकली प्रोग्रामिंग करते हैं, कई बार जीरो को ओ भी बोलते हैं बिकॉज ये थोड़ा शॉर्ट पड़ता है। अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ 404, थोड़ा जोर लगता है, तो 404 बोल देते हैं सिंपल बनाने के लिए। अदरवाइज अगर आप चाहो तो इसको 404 बोल लो, 404 बोल लो, 404 बोल लो, एक ही बात है, कुछ भी अलग नहीं है। Interview Question इसके लिए मैं आपको पहले बता देता हूँ, ये पूछा जा सकता है 404 पेज क्या होता है, Wild Card क्या होता है, या फिर 404 पेज आप एंगुलर में किस तरीके से अप्लाई करोगे। तीनों के आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, सो देख लेना। पहले बात करेंगे 404 पेज एक्चुअल होता क्या है। इसके लिए कंपोनेंट बनाएंगे, इसके लिए राउटिंग बनाएंगे और Interview Question मैंने आपको पहले ही बता दिए। सो, देखो, जब भी हम लोग कोई इनवैलिड यूआरएल हिट कर लेते हैं हमारे एप्लीकेशन के अंदर या फिर किसी भी वेबसाइट के अंदर, तो उसको बोलते हैं हम लोग 404 एरर। ठीक है, अब मान लीजिए मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ अभी के लिए, और मैं यहाँ पे अभी के लिए नॉर्मल जो हमारे यूआरएल्स हैं, राउट्स हैं, उनको एक्सेस कर पा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, इनमें कोई इशू नहीं है मुझे। अब गलती से मैं यहाँ पे कुछ ऐसा यूआरएल हिट कर दूँ जो अवेलेबल ही नहीं है, टेस्ट, तो इसको बोलेंगे हम लोग इनवैलिड यूआरएल, और जो ये एरर आती है इसको बोलते हैं हम लोग 404 एरर। इस 404 एरर को रिजोल्व करने के लिए हम लोग यूज करते हैं 404 पेज। अब 404 एक कॉमन पेज होता है, जब भी आप लोग कोई भी इनवैलिड यूआरएल हिट करते हो, मान लो कि आपने गलती से यहाँ पे टेस्ट लिख दिया जो कि अवेलेबल नहीं था, एबीसी लिख दिया या फिर 1 2 3 लिख दिया, जो भी यूआरएल अवेलेबल नहीं है वो लिख दिए, सो उन सब की जगह पे एक कॉमन पेज आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं 404 पेज। उसके ऊपर क्या लिखा होता है, उसके ऊपर आपको जो मर्जी है वो लिख दो, आप इनवैलिड यूआरएल लिख दो, उप्स पेज नॉट फाउंड लिख दो, कुछ इमेज लगानी है वो लगा दो, कुछ लिंक्स देने हैं, जो भी आपको करना है वो आप लोग बेसिकली कर सकते हो। चाहो तो आप होम पेज पे रिडायरेक्ट करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। ऑल राइट, सो हमने पहली चीज़ देख ली 404 पेज क्या होता है। अब इसके लिए कंपोनेंट बनाते हैं। ठीक है, सो कंपोनेंट बनाने के लिए मैं यहाँ पे आता हूँ और लिखता हूँ N G, G for generate, C for component, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेज, नो पेज लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, नो पेज। आप कुछ भी लिख लिख सकते हो कंपोनेंट, लेकिन कभी भी 404 मत लिखना। 404 लिखोगे तो आपको एरर आएगा, बिकॉज कंपोनेंट के स्टार्टिंग के अंदर हम लोग न्यूमेरिक नहीं ले सकते हैं, न्यूमेरिक कैरेक्टर वगैरह नहीं ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नो पेज, और जैसे ये पेज बनेगा उसके बाद में हमें जस्ट राउटिंग अप्लाई करनी है और हमारा काम चल जाएगा। इसके अंदर एक चीज़ मैंने आपको और बताई थी, Wild Card. Wild Card क्या होता है अभी आपको पता चलेगा। हमारा कंपोनेंट बन गया, अब इस कंपोनेंट में क्या लिखूंगा मैं आपको बाद में बताऊंगा, बट पहले इसको मैं दिखाता हूँ आपको सो अप्लाई करके। सो यहाँ पे आए हम, यहाँ पे देखो हमारे पास अबाउट का यूआरएल है, यूज़र का है, सबके यूआरएल्स हैं हमारे पास। इसको मैं हटा देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं यहाँ पे एक और यूआरएल बनाता हूँ और ये कॉमन यूआरएल होगा, जब भी कोई पेज नहीं अवेलेबल होगा तो ये वाला कंपोनेंट खुलेगा। अब मैं सबसे पहले तो यहाँ पे लिख देता हूँ नो पेज, ये अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो गया। और इसके यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डबल स्टार। ये डबल स्टार ही एक्चुअली Wild Card होता है। इसका मतलब जब कोई भी हमारा राउट मैच नहीं होगा तो ये वाला पेज हमारा ओपन हो जाएगा। सो बेसिकली 404 पेज को हैंडल करने के लिए हम लोग Wild Card राउट अप्लाई करते हैं, ठीक है। ओके, सो अब इसको हम लोग यूज करके देखते हैं कि ये काम कर भी रहा है कि ऐसे ही बन गया। अब देखो यहाँ पे हमारा होम पेज है, अबाउट पेज है, पीटर सैम सबकी आईडी वाईडी भी आ रही है, सब कुछ ठीक चल रहा है। अब यहाँ पे यूजर आके सिंपली लिख देते हैं एबीसी और आप यहाँ पे देख सकते हो नो पेज वर्क्स यहाँ पे आ गया, ठीक है। बिकॉज अब कोई भी यूआरएल था, अब मैं आप लिख देता हूँ एक्स वाई जेड, जो भी यूआरएल अवेलेबल नहीं है, फिर भी यहाँ पे आ गया। थोड़ा सा इसको अच्छा बनाते हैं, यहाँ पे लिखता हूँ नो पेज का, मैं एच टी एम एल पे जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ एच वन, लिखता हूँ oops page, sorry page not found, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा ठीक दिखेगा। अब देखो मैं यहाँ पे आता हूँ होम के ऊपर, अबाउट के ऊपर, सारे यूआरएल वगैरह परफेक्टली काम कर रहे हैं। यूजर वाला यूआरएल काम नहीं कर रहा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा यहाँ पे आ गया उप्स, ठीक है, बिकॉज हमने इसको चेंज कर दिया था ना यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ए बी सी, अब भी सेम आ गया। या फिर आप डायरेक्टली अगर कोई लिंक के थ्रू भी जाते हो और वो लिंक ब्रोकन हो चुका है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ app dot H T M L में जाके, जैसे यूजर वाला यूआरएल था ना, यहाँ पे लिख देता हूँ एक्स वाई जेड, और गलती से यहाँ पे लेट से किसी ने गलती से कुछ भी लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, परफेक्टली काम कर रहा है, ये भी ये भी यूजर वाले पे जाऊंगा फट जाएगा, यूजर वाला यूआरएल अवेलेबल नहीं है, पीटर भी चल रहा है। अब इसके ऊपर आता हूँ तो ये फिर 404 दिखाएगा, और यहाँ से कुछ भी अगर हम लोग एक्सेस करेंगे जो अवेलेबल नहीं है तो ये वाला पेज दिखाएगा। ये होता है 404 page. So thank you so much, सारे सारे क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए। कुछ अलग से क्वेश्चन है तो मुझे पूछ सकते हो। Routing के ऊपर एक या दो वीडियोस और आएंगी अभी, एक तो चाइल्ड राउट के ऊपर डेफिनेटली वीडियो आएगी, उसके बाद में देखते हैं कुछ अगर बचा होगा routing में और मुझे ध्यान आ गया तो मैं बना दूंगा, अदरवाइज ये हमारी थर्ड वीडियो है, पांच वीडियो में routing कंप्लीट हो जाएगी, ईजी होती है, ठीक है। Thank you so much.